Hello students, good evening to all and welcome again VM jnv Classes. तो बच्चों कल की क्लास में हमने चैप्टर नंबर जो 17 कर रहे थे Area Perimeter Volume, उसके हमने क्वेश्चन नंबर 10 तक कंप्लीट कर लिए हैं और आज हम करेंगे उसके आगे क्वेश्चन के लिए कंटिन्यू। तो बने रहें क्लास में एंड तक। चैनल पर नए आए हो तो सबसे पहले तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लो, जिससे आने वाली हर क्लास का नोटिफिकेशन शाम को 7 बजे आपके पास में पहुंच जाना चाहिए, क्योंकि शाम को 7 बजे daily Jawahar Navodaya vidyalaya entrance exam 2023 की प्रिपरेशन कराई जा रही है। आपको भाई सिलेक्शन लेना है तो शाम को 7 बजे आपके लिए क्लास को ज्वाइन कर लेना है। telegram को ज्वाइन नहीं किया है तो telegram को ज्वाइन कर सकते हो। जितनी ज्यादा मात्रा में आप telegram को ज्वाइन करोगे, जितने बच्चों ने ज्वाइन नहीं किया है आप ज्वाइन करिएगा, क्योंकि यहाँ पर VM jnv Classes तरफ से कोई भी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा, यहाँ पर pdf के थ्रू ही शेयर किया जाता है। Whatsapp Group ये है, इसको भी अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर सकते हो। इस पर आपके लिए कोई भी डाउट है, किसी भी तरह की प्रॉब्लम है, यहाँ पर शेयर करके हमसे पूछ सकते हो, मैसेज के थ्रू या फोटो क्लिक करके शेयर कर सकते हो। ठीक है, इन दोनों का आपके लिए लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहां पर जाओ, लिंक पर क्लिक करो और वहां से आप सारे क्लास को देख सकते हो। ठीक है, सॉरी ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो इन दोनों ग्रुप्स के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले सभी बच्चे डेली की तरह अपनी अपनी भाई प्रेजेंट लगा देंगे, और जिन्होंने क्लास को शेयर नहीं किया है तो फटाफट से भाई शेयर कर दो। ठीक है, सबसे पहले आपको काम क्या करना है भाई, क्लास में प्रेजेंट लगा देनी है अपनी अपनी और शेयर कर देना है क्लास के लिए। और आप लोगों के लिए भाई क्लास कैसी लग रही है, पसंद आ रही है, यस और नो, जल्दी से थम्स अप करके सभी बच्चे बता देंगे। जो बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं यस और नो, ठीक है, थम्स अप करके बता देंगे सभी बच्चे। तो हमारे क्वेश्चन हो गए थे बेटा क्वेश्चन नंबर 10 तक, ठीक। और कल एक बच्चे का मैसेज था, शायद क्वेश्चन नंबर 8 जो था वो छूट चुका था। ठीक है, मैंने भी फिर बाद में देखा उसके लिए, तो क्वेश्चन नंबर 8 जो है वो रह गया था हमारा बाई मिस्टेक। चलिए उसे भी कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 8, चलो भाई आ जाओ स्टार्ट कर लेते हैं फिर। क्वेश्चन नंबर 8, उस वर्गाकार खेत की लंबाई बताइए। ठीक है, वर्ग के आकार का बेटा क्या है, एक खेत है। तो सबसे पहले वर्ग के आकार का एक हमने यहाँ पर सेफ बना लिया, एक खेत बना लिया। ठीक है, जिसका क्षेत्रफल दे रखा है, क्षेत्रफल का मतलब ये हो गया इसके अंदर का जो एरिया है ये इस तरह से ये, ये दे रखा है पूरा। कितना दे रखा है बेटा, two thousand two hundred, sorry, two thousand twenty five वर्ग मीटर दे रखा है इसका क्या एरिया। तो यहां पर भी जो चीज दे रखी है वो हम लिख लेते हैं, वर्ग का क्षेत्रफल दे रखा है। सबसे पहले वर्ग का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है भाई, भुजा स्क्वायर मतलब साइड स्क्वायर। ठीक है, तो भुजा स्क्वायर कर लेंगे बराबर। अब भुजा देखो हमें क्या है, भुजा निकालनी है और क्षेत्रफल दे रखा है कितना, 2025, और आपसे पूछा गया है इस खेत का परिमाप ज्ञात करो। तो यहां पर खेत का आपसे परिमाप पूछा गया है, और खेत कैसा है बेटा? वर्ग के आकार का है। खेत का परिमाप, या बोल सकते हो कि वर्ग का परिमाप, खेत का परिमाप, वर्ग का परिमाप क्या होता है? फोर इंटू साइड होती है, चार गुणा भुजा होती है। तो यहाँ पर चार और साइड। बेटा अब देखो क्वेश्चन में क्या आपकी साइड दे रखी है, तो क्वेश्चन को आप दोबारा से रीड करोगे, देखोगे तो आपके सामने परिमाप निकालने के लिए साइड पता होनी चाहिए। जब तक हमें साइड पता नहीं होगी, जब तक बेटा हमारे लिए भुजा पता नहीं होगी, तब तक क्या है किसी भी कंडीशन में हम परिमाप को नहीं निकाल सकते। अब कैसे निकालोगे? तो कल मैंने बताया है आपके लिए किस तरह से निकालना है। जो डाटा दे रखा है क्वेश्चन में उसी से आपको निकालना है। तो आप देखोगे आपके सामने क्या दे रखा है, वर्ग का क्षेत्रफल दे रखा है। बात क्लियर हो रही है? एरिया ऑफ स्क्वायर आपके सामने गिवन है क्या, 2025 ये दे रखा है। अब हमें कुछ ना कुछ करके इसी से निकालना पड़ेगा। अब निकालो कैसे, बात ये आती है। तो चलो भाई कैसे, वर्ग का क्षेत्रफल कितना है दे रखा है, तो दे रखा है भाई उसके नीचे लिख लो, ठीक है, हमने उसके नीचे लिख लिया जो क्षेत्रफल दे रखा था। अब भुजा स्क्वायर, देखो मैं आपको दोबारा से एक बार फिर बता देता हूं, जब तक आपको फार्मूला याद नहीं करोगे तब तक आपके दिमाग में आइडिया नहीं आने वाला है कि किस तरह से करने वाला है, कर होगा क्वेश्चन, ठीक है। तो आपको भी फार्मूले याद कर लेने हैं, जिससे क्या है, अभी देखो यहां पर क्या था, परिमाप निकालने के लिए साइड की जरूरत पड़ रही थी। अब साइड कैसे निकालोगे जब आपके लिए फार्मूला ही पता नहीं है। आप दिमाग लगाओगे अरे वर्ग का क्षेत्रफल भुजा स्क्वायर होता है, ऐसे दिमाग लगाओगे तो आप सोचोगे अरे भुजा इसमें आ रही है, इसका मतलब भुजा यहां से निकल सकती है, क्षेत्रफल दे रखा है। अब आपको पता ही नहीं है वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, तो भाई आपको भुजा दिमाग में आएगी ही नहीं। अब भुजा दिमाग में नहीं आएगी तो आप किसी भी कंडीशन में नहीं, नहीं निकाल सकते। तो आपको फार्मूला याद करना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद कर लो, बहुत जरूरी है। आपको बिना याद करें आपको क्वेश्चन को सॉल्व कर दो तो भाई इंपॉसिबल है, ठीक है। तो फार्मूलों को भाई अच्छे से लर्न कर लेना है सभी बच्चों के लिए। तो यहां पर आप देखिए हमें भुजा निकालनी है। अब कैसे निकालोगे, भुजा की पावर में क्या दे रखा है बेटा, दो दे रखा है। अब कैसे निकालोगे बताओ, बताओ, ठीक है, कैसे निकालोगे, भुजा की घात दो दे रखी है। तो सुनो, ये वाला जो चैप्टर अभी हमने किया नहीं है, स्क्वायर रूट वाला, क्यूब रूट और स्क्वायर रूट वाला। अब देखो यहां पर ये दिख रहा है आपके लिए, ये वर्ग स्क्वायर दिख रहा है। अब स्क्वायर ये हटता है तो इस साइड क्या हो जाता है बेटा, इसके ऊपर ये वर्गमूल का साइन क्या है लग जाएगा, ठीक है। बात क्लियर होगी, दोबारा सुन लो। यहां पर आपका क्या है, स्क्वायर हटेगा तो यहां पर क्या हो जाएगा, ये वर्गमूल का क्या है बेटा, साइन यहां पर लग जाएगा। क्लियर हो गई। यहां पर क्यूब होता तो यहां पर वर्गमूल का साइन, ठीक है, क्यूब रूट का साइन क्या है यहां पर लग जाता, ठीक है। ये आगे आपको बताई जाएंगी जब चैप्टर आपको कराया जाएगा, परेशान नहीं होना है। बस आप इतना सीख लो, यहाँ पर ये स्क्वायर हटेगा तो इधर क्या हो जाएगा, इस पर ये रूट लग जाता है, ठीक, क्लियर हो गया। तो यहाँ पर देखो, अब हम भुजा यहाँ से निकालें तो कितनी निकल कर आएगी, इसका वर्गमूल क्या होगा, स्क्वायर रूट कितना होगा, 45 होता है। ठीक है, ये आपको लिखाए जाएंगे और बताया भी जाएगा किस तरह से आपको निकालना है। तो यहाँ पर भुजा कितनी निकल कर आ गई, 45 निकल कर आ गई। ठीक है, अब यहाँ पर देख सकते हो हमने भुजा निकाल ली यहाँ से, जो कि साइड जिसकी हमें नीड थी, जरूरत थी, हमें निकाल ली। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं यहाँ पर क्या 45, तो फोर फाइव या ट्वेंटी, फोर फोर या सिक्सटीन और टू कितना हो जाएगा एटीन। अब देख लो यहाँ पर अब क्या आएगा 180। अब यहाँ पर मीटर आएगा या वर्ग मीटर आएगा वो आपको देखना है। अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका था 8। ठीक है, अब देखो यहाँ पर क्या है, वर्ग मीटर दे रखा था, ये ये क्या दे रखा था, वर्ग मीटर दे रखा था। अब क्षेत्रफल किसमें होगा, क्षेत्रफल क्या होता है, एल इंटू बी होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई होता है, होता है। तो लंबाई मीटर में होगी, ठीक है, चौड़ाई मीटर में दे रखी होगी, तभी तो मीटर स्क्वायर बना होगा। कल मैंने बताया था आपके लिए मीटर स्क्वायर, तभी तो बना है मीटर स्क्वायर या वर्ग मीटर। बात क्या है, एक ही है, बताया था कल मैंने। तो यहां पर क्या हुआ, साइड, साइड तो एक ली गई होगी, ठीक है। तो यहां पर क्या होगा, फोर इंटू साइड, यहां पर क्या हो जाएगा बेटा, वर्ग मीटर हो जाएगा। नहीं बात समझ में आई, सॉरी मीटर, मीटर, दोबारा सुन लो। देखो यहां पर 4 इस तरह से लिखा था, कल मैंने बताया था इंटू और साइड, साइड क्या दे रखी है 45 मीटर दे रखी है, एक साइड क्या दे रखी है 45 मीटर दे रखी है, ये भी 45 है, ये भी 45 है, ये भी 45 है, जो कि हमने अभी भी निकाली थी। क्या भुजा 45 मीटर निकल कर आई नहीं आई बताओ, ठीक है। तो यहां पर क्या है, 4 किसके हैं, फार्मूले के हैं, और 45 क्या है मीटर, जो कि एक साइड दे रखी है। तो साइड हमने निकाल ली 45 मीटर। अब आप, अब आप देख सकते हो इसकी मल्टीप्लाई करोगे इससे तो कितना आएगा 180 आएगा। और यहाँ पर मीटर कितनी बार है बेटा, एक बार ही मीटर है, तो यहाँ पर क्या आने वाला है 180 मीटर। बात क्लियर हो गई। यहाँ पर अगर आपका 4 मीटर होता, यहाँ पर होता 45 मीटर, तो कितना हो जाता, 4 की मल्टीप्लाई करते 45 से तो 180 आ जाता, और मीटर मीटर की मल्टीप्लाई करते तो किससे क्या आ जाता, मीटर स्क्वायर, मतलब वर्ग मीटर आ जाता। तो परिमाप आपका किसमें निकल कर आ गया, मीटर में निकल कर आ गया। बताओ क्लियर हो गया, ठीक है। तो यहां पर अगर आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर आपका क्या है, सी वाला बिल्कुल मैच कर रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 9, बताओ क्वेश्चन नंबर 9, सॉरी ये तो हो चुका है हमारा, क्वेश्चन नंबर 9 भी हो चुका है, क्वेश्चन नंबर 10। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 11 पे। क्वेश्चन नंबर 9 10 कल हमने कर रखा है, और ये हमारा क्वेश्चन नंबर 8 जो था वो छूट चुका था। चलो क्वेश्चन नंबर 11, एक हॉल की पैमाए 4.8 मीटर इंटू 3.6 मीटर है। एक हॉल है, पैमाए का मतलब यहाँ पर भुजाओं से है, ठीक है। ये क्या है, आपका हॉल है और इसकी क्या है 4.8 मीटर। अब यहाँ पर लेंथ और विड्थ दे रखी है, इनकी साइड दे रखी है 4 इंटू एट और दूसरा है आपका 3.6। तो आपको यहाँ से पहचान कर लेनी है कि एक 4.8 दे रखी है, ये कौन सी साइड होगी। तो आपको पता है हमेशा लंबाई क्या होती है, चौड़ाई से ज्यादा होती है। तो यहाँ पर दूसरी है 3.6। तो मैं कहूँ इसमें ये वाली साइड कौन सी होगी, तो आप बिना सोचे समझे बता सकते हो कि जिसकी क्या है साइड ज्यादा होगी, इसका मतलब वो क्या है, वो लेंथ वाला पार्ट होगा, लंबाई वाला पार्ट होगा, ठीक है। और जो क्या है 3.6 जो कम है वो क्या होगा, चौड़ाई वाला पार्ट होगा, ठीक है। क्लियर हो गया। तो यहां से हम लिख सकते हैं 3.6 मीटर। देख लो, एक हॉल था जिसकी लेंथ क्या थी 4.8 मीटर और इसकी विड्थ क्या थी 3.6 मीटर। यहां पर हमने क्या है शो कर लिया। अब आ जाओ, और 1.2 मीटर भुजा वाली कितनी वर्गाकार टाइलें उसके फर्श को पाट सकती हैं, ठीक है। अब यहां पर एक क्या है 1.2, 1.2 मीटर भुजा वाली वर्गाकार टाइलें हैं। अब वर्गाकार टाइल्स का मतलब क्या होगा, यहाँ पर वर्ग के आकार की हैं और वर्ग कैसा होता है जिनमें सभी साइड्स क्या होती है, इक्वल होती हैं। तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूं, यहाँ पर बोला गया है 1.2 मीटर साइड वाली वर्गाकार टाइलें। तो यहाँ पर 1.2 मीटर ये होगा, 1.2 मीटर ये होगा, ठीक है, 1.2 मीटर ये होगा और 1.2 मीटर क्या होगा, ये होगा, ठीक है। तो ये वर्गाकार टाइलें क्या है, इससे काटी जा रही हैं, या ऐसे बोल सकते हो अगर ये हॉल है, ठीक है, और इसमें हमें क्या करना है, टाइल्स लगानी है, किस शेप की, 1.2 मीटर, ठीक है। तो कैसे लगाएंगे, यहां पर टाइल्स उठाओगे, यहां पर लगाओगे इस तरह से फर्श पे ऐसे लगाओगे, लगाओगे इस तरह से लगती है टाइलें, ठीक है। तो कहा गया है कि 1.2 मीटर वाली कितनी टाइल्सें इसमें लगाई जा सकती हैं वर्ग के आकार की, स्क्वायर शेप की, तो ये आपसे पूछा गया है। तो जब भी इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाए, किस तरह का आपसे किसी रूम में, किसी हॉल में टाइल्स बिछवाने के लिए कहा जाए और टाइल्स की लेंथ दे रखी हो कितना, जो भी दे रखी हो, तो आपको क्या करना है वो देखो अब, ठीक है। इस तरह से आपको क्या निकालना है इसमें, टाइल्स, ऐसे लिख लो यहाँ पर, देखो हॉल की विमाएं, या लिख सकते हो हॉल का क्षेत्रफल, हॉल का क्षेत्रफल बटे टाइल्स का क्षेत्रफल, टाइल का क्षेत्रफल, ठीक है। क्या करना है, अगर आपको फार्मूला लर्न नहीं हो रहा है तब भी परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। क्यों नहीं है? आपको क्या करना है, जो बड़ा वाला पार्ट है, बड़ा वाला पार्ट मैं कहूँ कौन सा है, मैं कहूँ एक कमरा है, कमरे में टाइल्स बिछानी है, तो कमरे, कमरा बड़ा होगा या टाइल्स बड़ी होंगी? जाहिर सी बात है कि क्या होगा, कमरा बड़ा होने वाला है। तो जो पार्ट आपका बड़ा है वो ऑलवेज क्या रहेगा, बटे के ऊपर रहने वाला है। किस में रहने वाला है, न्यूमरेटर वाले पार्ट में, मतलब अंश वाले पार्ट में रहने वाला है। क्वेश्चन को आपको इसी तरह से करना है, इसका दूसरा कोई मेथड नहीं है। क्या करोगे, आपके लिए जो बड़ा वाला पार्ट है उसको ऊपर लिखना है और जो नीचे वाला पार्ट है, जो छोटा वाला पार्ट है उसे कहाँ लिखोगे, हमेशा नीचे लिखोगे। तो यहां पर देख लो, यहां पर टाइल्स की संख्या, यहां पर पूछा गया है फर्श को पाट सकती है, टाइल्स की संख्या लिख लेना, ठीक है, टाइल की संख्या, ठीक है। तो यहां पर देखो हॉल का क्षेत्रफल, अब हॉल का क्षेत्रफल कैसे निकालोगे, अब हॉल है किस शेप का है, किस आकार का है हॉल, तो आप देख सकते हो यहाँ पर 4.8 मीटर दे रखा है और यहाँ पर 3.6 दे रखा है। मतलब आप देख सकते हो कि यहाँ पर लेंथ और विड्थ क्या है, अलग अलग है, और लेंथ विड्थ अलग अलग है, लंबाई चौड़ाई अलग अलग है। इसका मतलब क्या है, वो कभी भी स्क्वायर शेप का नहीं हो सकता, वर्ग के आकार का कभी हो ही नहीं सकता। इसका मतलब क्या है, आयत के आकार का है, किस शेप का है, रेक्टेंगुलर शेप का है, ठीक है। तो यहाँ पर हॉल कैसा है, आयत, आयताकार है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो आयत का क्षेत्रफल बटे, और टाइल कैसी है बेटा, टाइल आपकी देख सकते हो यहाँ पर क्या है, स्क्वायर शेप की है, स्क्वायर शेप की है, 1.2 मीटर क्या है, ऑल साइड साइड्स हैं इसकी, सभी भुजाएं 1.2 मीटर हैं। तो यहाँ पर वर्ग का क्षेत्रफल लिख सकते हो, बताओ लिख सकते हैं क्या? ये मैंने आपको समझाने के लिए लिख दिया है, ये चीजें पहली बार में आप समझ रहे हो, समझाया जा रहा है इसलिए लिख दिया है, तो लिखने की आवश्यकता भी नहीं है आप लोगों के लिए। आपको देखना है हॉल कैसा है, हॉल भाई कैसा है, लेंथ विड्थ क्या है, अलग अलग है, और शेप कैसा है इसका, आयताकार है। तो आप लगा सकते हो हॉल का क्षेत्रफल बराबर लंबाई इंटू चौड़ाई। अब लंबाई इंटू चौड़ाई किसमें होती है, आयत के क्षेत्रफल में होती है। तो यहाँ पर आयत का क्षेत्रफल आप देख सकते हो लंबाई इंटू चौड़ाई, लंबाई क्या दे रखी है 4.8 मीटर इंटू चौड़ाई क्या दे रखी है 3.6 मीटर अपॉन वर्ग का क्षेत्रफल। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर होता है, साइड स्क्वायर होता है, और साइड क्या दे रखी है बेटा 1.2 मीटर, 1.2 मीटर का स्क्वायर, ठीक है। ये फार्मूले आपने लर्न किए होंगे तो आपको बिल्कुल समस्या नहीं आएगी, इसलिए मैंने कल आपसे कहा था कि आपको भी फार्मूले जो है लर्न करके आना है, ठीक है। क्लियर हो गया। चलो अब मैं इसके लिए इधर लिख देता हूं, आ जाओ इधर, ठीक है। इसके बाद आपको इधर समझ लेना है। अब देख लो यहां से 4.8 इंटू 3.6 अपॉन 1.2 मीटर दिख रहा है आपका, इसका स्क्वायर है, तो यहां पर 1.2 कितने टाइम्स होगा, 2 टाइम्स होने वाला है, होने वाला है। यहां से पॉइंट से पॉइंट रिमूव हो जाएगा, पॉइंट से पॉइंट हट जाएगा, तो 12 थ्री जा हो जाएगा, और यहाँ से 12 फोर जा हो जाएगा, तो 4 थ्री जा क्या हो जाएगा बेटा, 12 हो जाएगा। क्या है, टाइलों की संख्या आपसे पूछी गई थी, तो आप देख सकते हो इस, इस हॉल में कितनी टाइल लगेंगी बेटा, 12 टाइल्स लगेंगी। अगर इसमें 12 टाइल्स लगा दी जाएं तो क्या हो जाएगा, इसकी जो फर्श है वो फुलफिल हो जाएगी, ठीक है। सभी में क्या है, बिछाई जा सकती है, कितनी, 12 टाइल्स है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर क्या है, बी वाला बिल्कुल सही है। क्लियर हो गया? बताओ जल्दी से बताओ यस और नो। एक बार दोबारा से मैं फिर रिपीट कर देता हूं। कहने का मतलब यह है, आपका जब भी इस तरह का क्वेश्चन आएगा, एक बड़े आकार का हो, जैसे कमरे की बात करें और टाइल्स की बात करें, तो इसमें बड़ा कौन सा है, बड़ा तो आप कहोगे सर ये वाला बड़ा है, कौन सा, कमरा, कमरा बड़ा है, हॉल बड़ा है। और यहाँ पर क्या है, ये स्क्वायर शेप का है, तो ये क्या है, छोटा है, किससे, इसकी अगर कंपेयर करें किससे, कमरे से, तो ये वाला पार्ट क्या है, छोटा है। तो हमेशा जो बड़ा वाला पार्ट है वो हमेशा ऊपर रहेगा और जो छोटा वाला पार्ट है हमेशा नीचे रहेगा। ऊपर वाले पार्ट में नीचे वाले पार्ट से भाग दे देनी है आपकी क्या है संख्या, चाहे ईंटों की संख्या हो चाहे टाइल्स की संख्या हो, जिसकी भी संख्या निकलवा रहे हो वो आपकी निकल कर आ जाएगी, ठीक है। बढ़ा जाए आगे बताओ, ठीक है। Now next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 12। बताओ कौन कौन कर सकता है इस क्वेश्चन के लिए। ये भी क्वेश्चन क्या है, बहुत आसान क्वेश्चन है, दिमाग लगाओ फटाफट से करके बताओ। और ये ये आपका चैप्टर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। कल भी बताया था मैंने आपके लिए कि इसमें से आपके 3 क्वेश्चन लास्ट ईयर पूछे गए हैं और हर साल लगभग 1 या 2 क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो इस चैप्टर को अच्छे से कर लें, हर एक क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर कठिन क्वेश्चन आ रहा है तो उससे भी डरना नहीं है, आप लोगों के लिए डरना नहीं है, प्रैक्टिस करके क्या है उससे लड़ना है, ठीक है। चलो आ जाओ क्वेश्चन नंबर टू, सॉरी ट्वेल्व। देखो लेंथ दे रखी है रेक्टेंगल, एक रेक्टेंगल है उसमें लेंथ दे रखी है और आप विड्थ दे रखी है, देख सकते हो। तो क्या पूछा गया है आपसे, क्षेत्रफल पूछा गया है किसका, आयत का। तो यहां पर जो दे रखा है लिख लो। लंबाई कितनी दे रखी है बेटा, 50 मीटर दे रखी है, और इसमें चौड़ाई कितनी दे रखी है, 40 दे रखी है, 40 मीटर। अब आपके क्वेश्चन यहां से स्टार्ट हो रहे हैं आयत वाले। अभी हमने वर्ग वाले क्वेश्चन किए थे, अब आपके आयत वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं। अब आपसे इसमें पूछा गया है, क्या पूछा गया है कि आयत का क्षेत्रफल बताओ।
तो जो पूछा गया है लिख लो सबसे पहले। तो आयत का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई होती है, ठीक है। आयत का क्षेत्रफल लंबाई इंटू चौड़ाई। अब देख सकते हो क्वेश्चन में हमें आयत का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें लंबाई पता होनी चाहिए और चौड़ाई पता होनी चाहिए, जो कि आप साफ-साफ देख सकते हो क्वेश्चन ने आपको दे दी है, उन्होंने कह दिया है कि लंबाई 50 मीटर है और चौड़ाई क्या है, 40 मीटर है। तो यहाँ पर भाई दे रखा है तो यहाँ पर पुट कर देंगे। जो हमसे पूछा गया है सबसे पहले उसके लिए लिख लो। अब लिख लो उसमें क्या है, किस किस चीज की जरूरत पड़ रही है। जैसे यहाँ पर क्षेत्रफल निकालने के लिए लंबाई चौड़ाई का पता होना हमें बहुत जरूरी था, ठीक है। तो यहाँ पर भी लंबाई हमें दे रखी है, चौड़ाई दे रखी है, तो यहाँ पर हमने पुट कर दी इसकी वैल्यू। तो यहाँ पर आप देखोगे 50 मीटर और इंटू 40 मीटर। अब देखो ये नंबर वाला पार्ट है, ये नंबर वाला पार्ट है, नंबर नंबर की मल्टीप्लाई करो कितना आ जाएगा यहाँ से आपका आ जाएगा बेटा 2000। अब मीटर इंटू मीटर क्या आ जाएगा, मीटर स्क्वायर, ठीक है। आपका मीटर स्क्वायर भी आंसर आ सकता है। अब इसके लिए क्या बोल सकते हो, 2000 वर्ग मीटर भी बोल सकते हो, ठीक है। तो यहां पर आप चेक करो, आपका ऑप्शन आप देख सकते हैं इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो इससे पहले हमने क्वेश्चन किए थे तो हमारा आंसर किसमें आ रहा था, वर्ग मीटर में दे रखा था, लेकिन इस बार मीटर स्क्वायर दे दिया है। तो दोनों का मतलब क्या है, बराबर है, कंफ्यूज कभी भी नहीं होना है आप लोगों के लिए। कल भी डिटेल से मैंने आपको बता दिया क्या कारण है, किस तरह से चीजें यहाँ पर आपको नजर आएंगी, ठीक है। चलो आ जाओ अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 13। और भाई जिन बच्चों ने भाई कोर्स को परचेस किया है तो कल यानी संडे को आपका कल टेस्ट होने वाला है। आपको ग्रुप में बता दिया जाएगा टाइम क्या रहने वाली है। ऑलरेडी हालांकि बता चुका हूं आप लोगों के लिए कि 8 ए एम पर, मतलब मॉर्निंग में 8 ए एम। अगर आपका कुछ भी चेंज होता है टाइमिंग में तो आपको फिर इन्फॉर्म कर दिया जाएगा ग्रुप में। तो सभी बच्चे मेहनत से स्टडी करते रहें, नंबर किसी कम नहीं आनी चाहिए, ठीक है। आ जाओ क्वेश्चन नंबर 13, किसी आयत की लंबाई 50 मीटर तथा चौड़ाई 40 मीटर, तो आयत का परिमाप बताओ। लंबाई दे रखी है 50 मीटर, चौड़ाई दे रखी है 40 मीटर, और आयत का परिमाप आपसे पूछा गया है। आयत का परिमाप पूछा गया है, बहुत आसान है, फार्मूला याद है तो भाई हवा में बातें करोगे फिर आप, ठीक है। देखो परिमाप निकालने के लिए लेंथ और विड्थ पता होनी चाहिए। लेंथ कितनी है बेटा, 50 मीटर, ठीक है, प्लस विड्थ कितनी है, 40 मीटर।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे पहले बोर्ड मास रूल कहता है कि अगर क्या है ब्रैकेट लगी हो तो ब्रैकेट वाला पार्ट क्या होता है, सबसे पहले सॉल्व होता है। तो यहाँ पर 50 मीटर ये है और 40 मीटर ये है। मैं कहूँ टोटल कितने मीटर हो रहे हैं तो आप क्या करोगे 40 और 50 90, और मीटर, मीटर कितने हो रहे हैं, 90 मीटर होंगे। अब यहाँ पर कल भी मैंने आपको बताया था कि मल्टीप्लाई में जब होगा तभी मीटर स्क्वायर होगा, और ऐड या सब्सट्रैक्ट कब कर सकते हो जब आपकी यूनिट सेम होंगी। यहाँ पर आप देख सकते हो 50 के बराबर में क्या है, पास में क्या है, मीटर वाला पार्ट है, 50 क्या है, मीटर है। तो यहाँ पर देख सकते हो ये भी मीटर है, ये भी मीटर है। तो हमने क्या किया है, 50 और 40 कितना हो गया 90, और मीटर क्या है तब जुड़ा हमारा जाके। तो यहाँ पर यूनिट क्या थी, दोनों में सेम थी, बराबर थी, देख सकते हो मीटर मीटर, यहाँ पर मीटर स्क्वायर होता और यहाँ पर मीटर होता, तब कहो आप इसके लिए ऐड कर दो तो किसी भी कंडीशन में आप ऐड नहीं कर सकते थे। बात क्लियर हो रही है। तो यहाँ पर आपका जोड़ोगे और घटाओगे किसी भी नंबर को तो उसमें आपको देखना है यूनिट सेम हो रही है नहीं हो रही है। अगर आपकी यूनिट सेम है it's means क्या है, आप उसके लिए ऐड या सब्सट्रैक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने देखा यूनिट सेम थी तो मैंने दोनों के लिए क्या कर दिया, ऐड कर दिया। ठीक है, अब देख लो, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, टू इंटू नाइन्टी मीटर, एक सौ अस्सी मीटर आ जाएगा। देखो 180 मीटर क्या है, ऑप्शन आ रहा है इसमें, इसमें आपका ऑप्शन नहीं आ रहा है मुझे लग, इसमें एक बार रीचेक कर लेता हूं मैं क्वेश्चन। 50 और 40 बिल्कुल सही है, यहाँ से 50 40 90 हो गया, 90 दूनी 180 हो गया। ठीक है, इसमें बेटा ऑप्शन क्या है आपका, मिस्टेक हो रही हो रही है, आपका आंसर इतना ही आने वाला है 180 मीटर। ठीक है, ऑप्शन इसमें मिस्टेक है, इसमें गलत टाइप हो गया है। ठीक है, चलो कोई दिक्कत नहीं है, सही कर लेना। क्वेश्चन नंबर 14 पे आ जाओ। क्वेश्चन नंबर 14, किसी आयताकार मैदान की लंबाई 45 मीटर, यदि मैदान का परिमाप 136 मीटर हो तो चौड़ाई ज्ञात करो। लिख लो भाई, सबसे पहले जो दे रखा है लिख लिया करो, बिना सोचे समझे लिख लो। आयत की लंबाई दे रखी है 45 मीटर, ठीक है, और मैदान का परिमाप, अब मैदान कैसा है बेटा, मैदान आयताकार है, रेक्टेंगुलर शेप का है। आयत का परिमाप दे रखा है, कितना दे रखा है, 136 मीटर दे रखा है। तो चौड़ाई बतानी है हमारे लिए। तो भाई जो जो क्वेश्चन में आपके सामने डाटा दे रखा था वो हमने यहाँ पर लिख लिया, और जो पूछा गया था उसे भी लिख लिया। चौड़ाई पूछी गई है किसकी, आयत की चौड़ाई पूछी गई है। अब कैसे निकाल सकते हो बताओ, आपके सामने आयत का परिमाप दे रखा है और लंबाई दे रखा है, तो कुछ ना कुछ करके जो पार्ट आपके सामने क्वेश्चन में गिवन है उसी से हमें निकालना पड़ेगा। अब निकालो कैसे, चलो दिमाग लगाते हैं इसमें कैसे। यहाँ पर अगर हम करें आयत का परिमाप दे रखा है इतना, तो यहाँ एक दिमाग लगा कर देखते हैं कि आयत का परिमाप का फार्मूला लगा लें, बताओ लगा लें, यस और नो जल्दी से बताओ, लगा लें। चलो देखते हैं लगाकर।
तो यहाँ पर आयत का परिमाप, इस तरह से आपको दिमाग लगाना है कि आयत का, आयत का परिमाप का अगर फार्मूला मैं लगा लूं यहाँ से तो कुछ बन सकता है, लगा के देख लो। तो आयत का परिमाप क्या होता है, two into L plus B, मतलब लंबाई इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, ठीक है, लगा लिया हमने। चलो अब देख लो, आयत का परिमाप दे रखा है, बिल्कुल दे रखा है 136, 2 लंबाई दे रखी है, बिल्कुल क्वेश्चन में दे रखी है 45 प्लस चौड़ाई जो कि हमें निकालना है, तो ये तो वैसे ही क्वेश्चन में दी हुई नहीं होगी, ठीक है। अब देख लो यहां से, तो क्या करोगे, यहां पर 45 है, ये चौड़ाई है, कभी भी क्या है ये ऐड नहीं हो सकते, ठीक है, ऐड हो जाएंगे नहीं हो सकते, एक नंबर और एक क्या है कोई अदर पार्ट हो को कभी भी ऐड नहीं हो सकता। यहाँ पर आपका होता है एक चौड़ाई 45 चौड़ाई, यहाँ पर वन चौड़ाई होती, तो चौड़ाई यहाँ पर भी है, चौड़ाई यहाँ पर भी है, तब क्या हो जाता हमारा यूनिट सेम हो जाती, तब हम ऐड कर लेते। तो ये नंबर वाला पार्ट है, इसमें कुछ आसपास में दिख ही नहीं रहा है आपके लिए, तो कभी भी ऐड नहीं हो सकता, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो, अगर टू की हम मल्टीप्लाई करेंगे अंदर तो कितना आ जाएगा, 90 प्लस टू की मल्टीप्लाई करोगे चौड़ाई से तो क्या आ जाएगा, टू चौड़ाई आ जाएगी, आ जाएगी। क्लियर हो गया, ठीक है। मैंने आपको एग्जांपल दिया था, एक घर है और घर के बाहर क्या एक व्यक्ति खड़ा हुआ है, अगर वह व्यक्ति अंदर घर में बाहर, ये ये व्यक्ति दिख रहा है आपके लिए, ये क्या है, प्रसाद लेकर आया है, लड्डू लेकर आया है, और ये लड्डू देगा तो भाई इसके पास भी जाएगा और इसके पास भी जाएगा। बताया था मैंने, एग्जाम्पल दिया था आपको लोगों के लिए, समझ में आ गया। तो वही काम हमने यहाँ पर किया है। तो ये टू है, इसके पास भी जाएगा, तो इसके पास भी गया, तो क्या किया, टू मल्टीप्लाई फोर्टी फाइव कितना हो गया, नाइन्टी हो गया। टू की मल्टीप्लाई कर लिया हमने किससे, चौड़ाई से, तो क्या हो गया, टू चौड़ाई हो गया। अब यहाँ पर वन थर्टी सिक्स, अब ये नंबर वाला पार्ट है, ये भी नंबर वाला पार्ट है, तो नंबर वाले पार्ट, नंबर वाले पार्ट ऑलवेज क्या रहेंगे, एक साइड रहेंगे। तो यहाँ पर टू चौड़ाई, ठीक है। अब यहाँ पर देख लो कितना निकल के आ रहा है, सिक्स, यहाँ से आएगा nine forty six is equal to चौड़ाई, ठीक है। तो यहां से आपका आ गया दो चौड़ाई बराबर फोर्टी सिक्स। और मैंने आपके लिए बहुत बार बताया है, कोई नंबर वाला पार्ट दे रखा हो, नंबर के अलावा कोई अदर पार्ट दे रखा हो, चाहे अल्फाबेट हो, चाहे आपका छोटा बड़ा हो, चाहे आपका नाम हो, कुछ भी दे रखा हो, जो भी पार्ट आपने माना है तो उसके एक नंबर और उस पार्ट के बीच में ऑलवेज किसका साइन होगा, मल्टीप्लाई का साइन होगा, ठीक है। तो यहां से मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या, टू इंटू चौड़ाई बराबर फोर्टी सिक्स। बताओ समस्या किसी को? I think नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मैंने आपके लिए अभी बता दिया, ठीक है। अब यहां पर देख लो, चौड़ाई ये है, ये क्या है, उसके साथ में दो लगा हुआ है, तो आपको जो पार्ट निकालना है वो क्या करेंगे, वो इक्वल के एक साइड अकेला रहेगा। अब इसका साथ में क्या है, ये साथी है, ये दोस्त है, इसको क्या करना पड़ेगा, उसे भगाना पड़ेगा उस साइड, दूसरी साइड भगा सकते हैं क्या हम, बताओ। तो यहां पर चौड़ाई को यहीं पर रखना पड़ेगा, हमने यहाँ पर रख लिया। अब इसे भाई भगाना पड़ेगा, क्योंकि क्या है, जिसकी हम वैल्यू फाइंड करेंगे, जिसको निकालना है हमारे लिए, वो क्या क्या रहेगा, इक्वल के एक साइड अकेला ही रहता है। तो इसके साथ में ये है, तो इसे उधर जाना पड़ेगा, जबरदस्ती भेजना पड़ेगा, कैसे भेजो। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई के साइन से कनेक्ट है ये, तो यहाँ पर जाके हो जाएगा बेटा भाग में हो जाएगा, इसका मतलब क्या है, डिवाइड टू से काट दो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री। तो चौड़ाई बेटा क्या आ जाएगी, 23 आ जाएगी। अब देख लो क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, चौड़ाई पूछी गई है। अब चेक कर सकते हो आप, ऑप्शन नंबर इसमें क्या है, ए वाला बिल्कुल सही हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर लंबाई मीटर में है तो यहाँ पर यह भी मीटर में आने वाला है, ध्यान रखो इस बात का। यूनिट को मैंने आपको बता दिया है किस तरह से पकड़ना है, किस तरह से देखना है, कौन सी यूनिट कैसी होगी, अगर क्षेत्रफल पूछा गया है तो किसमें होगा, अगर परिमाप पूछा गया है तो किसमें होगा, सब सारी चीजों को मैंने बता रखा है। चलो बढ़े आगे, जल्दी से बताओ यहाँ तक चीजें क्लियर हैं सभी के, आगे बढ़ा जाए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 के। और जो जो हमारे साथ अभी भी जुड़ा है तो सबसे पहले भाई अपनी प्रेजेंट लगा देंगे, लाइक का बटन दबा के फटाफट से लाइक का बटन दबा देंगे जिन्होंने नहीं दबाया है। और जो साथ जो हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं तो फटाफट से सब्सक्राइब भी कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर भाई Jawahar Navodaya vidyalaya entrance exam 2023 के लिए शाम को डेली क्लास आपकी स्टार्ट हो जाती है। आप हमारे चैनल पर विजिट करके देख, करके देख सकते हैं, पुरानी क्लास को देख सकते हैं। मैंने सारे पार्ट क्या है कवर कर रखे हैं, आपके मैथ्स के 14 चैप्टर ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, आपके मेंटल एबिलिटी के दो पार्ट बचे हुए हैं, बाकी सारे पार्ट कवर हो चुके हैं, और आपका लैंग्वेज वाला सेक्शन भी क्या है कवर हो चुका है, ठीक है। तो आपको भाई पुरानी क्लास को देख लेना है जिन्होंने नहीं देखा है, स्टार्टिंग से प्रैक्टिस करते हुए आओ, क्योंकि क्या है आपका फॉर्म आने वाला है और एग्जाम भी ज़्यादा दूर नहीं है, ठीक है। तो जितनी ज़्यादा मेहनत करेंगे उतनी ही आपके लिए बेनिफिट मिलने वाला है। चलो क्वेश्चन नंबर 15, एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई से 2 सेंटीमीटर अधिक है, परिमाप 48 सेंटीमीटर है, तो इस आयत का क्षेत्रफल कितना होगा, ठीक है। आयत की लंबाई इसकी चौड़ाई से 2 मीटर अधिक है। अब यहां पर क्वेश्चन ने आपसे इनडायरेक्टली चीजें दे रखी है। अभी तक क्या था, उन्होंने क्वेश्चन कह रहा था कि भाई लंबाई लो और चौड़ाई लो, इसका परिमाप बताओ, इसका क्षेत्रफल बताओ। आसान क्वेश्चन थे, डायरेक्टली दे रखा था, लेकिन इस बार कह रहा है भाई आपने तो ऐसे क्वेश्चन तो कर लिए, अब करके दिखाओ। तो आपको भी क्वेश्चन से बोलना है कि कोई दिक्कत नहीं है भाई, डरेंगे नहीं हम तुम्हारे से। तो यहां पर देखो आयत की लंबाई इसकी चौड़ाई से 2 सेंटीमीटर अधिक है, लंबाई और चौड़ाई। अब देखो कैसे निकालोगे भाई, इसमें दी हुई नहीं है भाई क्वेश्चन में लंबाई और चौड़ाई। देखो तो यहां पर आपको क्या करना है, लंबाई और चौड़ाई। अब देखो लंबाई जो है वो चौड़ाई से 2 सेंटीमीटर अधिक है। तो मैंने आपके लिए एक तरीका ये बताया था, मैंने बताया था आपको जहां से लाइन आप स्टार्ट कर रहे हो वहां से आप क्या करो, इस तरह से करो, लंबाई चौड़ाई से दो मीटर अधिक है। तो आपको पढ़ना है क्वेश्चन को, लंबाई चौड़ाई से दो मीटर अधिक है। तो जहां से आपने पढ़ा है, जहां से स्टार्ट किया है और वहां से इस तरह से जाना है और जहां पर आप स्टॉप करोगे जाकर इस तरह से एरो शो कर लेना है। समझ में आई बात? लंबाई जो है किससे, चौड़ाई से कितनी अधिक है, दो सेंटीमीटर अधिक है। तो यहां पर जहां हम स्टॉप करेंगे उसको हम मान लेते हैं हमेशा। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि लंबाई इसमें माने या चौड़ाई माने, तो एक इसका एक बेस्ट मेथड यही है कि आपको जहां से पढ़ रहे हो, लंबाई से पढ़ना स्टार्ट किया और कहां पहुंचे आप, चौड़ाई पर पहुंचे। तो चौड़ाई पर आपने स्टॉप किया तो उसी पार्ट को आपको मान लेना है, जो भी आपका मन करे मान सकते हो, नंबर को नहीं मानना है बस। एक्स वाई मान लो, अल्फाबेट मान लो, अपना नाम रख लो, कुछ भी रख सकते हो, लेकिन क्या नंबर्स को नहीं मानना है कभी भी। तो हमने क्या किया, लंबाई से हमने चलना स्टार्ट किया और हम कहाँ पहुंचे, चौड़ाई पर पहुंचे। लंबाई जो है चौड़ाई से कितनी है, दो सेंटीमीटर अधिक है। तो चौड़ाई हमने कितनी मान ली, एक्स मान ली। जहां पर हम रुके हैं उसी पार्ट को हम मानेंगे, ध्यान रखना इस चीज को। हमने चौड़ाई को मान लिया क्या, एक्स। अब कहा गया है चौड़ाई जो है, सॉरी लंबाई जो है किससे, चौड़ाई से दो सेंटीमीटर अधिक है। अधिक का मतलब क्या है, ज्यादा है। तो यहां पर चौड़ाई कितनी थी, एक्स, और एक्स से दो ज्यादा है तो कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस टू हो जाएगी। बात क्लियर हो गई। तो इस तरह से हमने लंबाई और चौड़ाई के लिए बना लिया, ठीक है। अब देखो परिमाप 48 सेंटीमीटर दे रखा है, तो यहां पर भाई हमें लंबाई भी मिल गई। लंबाई क्या आ गई बेटा हमारी, एक्स प्लस टू, जो कि अभी भी हमने बनाई है, और चौड़ाई क्या आ गई, ये सेंटीमीटर में दे रखा है बेटा, ठीक है। तो यहां पर मीटर नहीं होगा, यहां पर सेंटीमीटर होगा। तो यहां पर चौड़ाई क्या आ गई बेटा आपकी, एक्स मीटर आ गई, सॉरी एक्स सेंटीमीटर, ठीक है। अब परिमाप दे रखा है, परिमाप कितना दे रखा है बेटा इसमें, 48 सेंटीमीटर दे रखा है, और आयत का क्षेत्रफल पूछा गया है। तो यहां पर चलो लिख ले लिख लेते हैं आयत का क्षेत्रफल। अब आयत का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें लंबाई और चौड़ाई का भाई पता होना बहुत जरूरी है। जब तक लंबाई चौड़ाई हमें पता नहीं होगी तब तक हम क्षेत्रफल को कभी भी नहीं निकाल सकते, ठीक है। तो यहां पर एक काम करते हैं, आयत का परिमाप दे रखा है तो परिमाप से हम लंबाई चौड़ाई को फाइंड कर लेते हैं। तो आयत का परिमाप क्या होता है भाई, two into L plus B होता है, लंबाई प्लस चौड़ाई होता है टू इंटू। तो यहाँ पर एल कितना है बेटा, अभी हमने निकाला है एक्स प्लस टू, ठीक है, और प्लस बी कितना दे रखा है, एक्स दे रखा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो टू एक्स ये है, एक एक एक्स ये कितना हो जाएगा, टू एक्स प्लस टू, ठीक है। एक मिनट नीचे मैं देख लेता हूँ, आपको दिखाई पड़ रहा है ठीक से। चलो देखो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, ये परिमाप कितना दे रखा है, परिमाप देखो, परिमाप 48 दे रखा है, उसके नीचे लिख लो। यहाँ से काटोगे दो से, क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है तो इससे काटोगे कितना हो जाएगा, यहाँ से 24 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इधर आ जाओ अब, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा टू एक्स प्लस टू बराबर ट्वेंटी फोर। अब यहाँ पर टू एक्स ये किसमें है, प्लस में है, इधर जाएगा किसमें हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। तो यहाँ से क्या आ जाएगा ट्वेंटी फोर माइनस टू, तो टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा ट्वेंटी टू, और एक्स की वैल्यू निकालोगे तो कितना आ जाएगा इलेवन, ठीक है। तो x बराबर क्या आ जाएगा ग्यारह निकल कर आ गया। अब देख लो यहाँ से x कितना आ गया ग्यारह, और x हमने क्या माना था, आप देख सकते हो x हमने चौड़ाई के लिए माना था, तो चौड़ाई हम कह सकते हैं कितनी आ गई, ग्यारह निकल कर आ गई, बोल सकते हैं क्या हम। जब हमें चौड़ाई मिल गई तो हमें लंबाई मिल जाएगी, क्योंकि लंबाई किस पर डिपेंड है, चौड़ाई पर डिपेंड है, और चौड़ाई क्या है हमने निकाल ली, चौड़ाई कितनी ग्यारह आ रही है। तो यहाँ पर कहा गया है लंबाई चौड़ाई से दो सेंटीमीटर अधिक है, तो यहाँ पर चौड़ाई ग्यारह है और दो सेंटीमीटर अधिक है, इसका मतलब कितना हो जाएगी तेरह हो जाएगी। तो x कितना है, x plus two, x ग्यारह है और टू कितना हो जाएगा थर्टीन सेंटीमीटर। तो यहाँ पर चौड़ाई सॉरी लंबाई कितनी आ जाएगी थर्टीन सेंटीमीटर, ठीक है, और इंटू चौड़ाई कितनी आ जाएगी बेटा, जो कि हम निकाली है इलेवन, तो यहाँ से ग्यारह तीन तैंतीस, ग्यारह कम ग्यारह और तीन चौदह, ठीक है। तो वन फोर्टी थ्री। अब बताओ ये मीटर आया या मीटर स्क्वायर आया या सेंटीमीटर आया या सेंटीमीटर स्क्वायर आया, तो आपको कंफ्यूज परेशान बिल्कुल नहीं होना है, मैंने आपको बताया है। अगर बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर थर्टीन क्या है, ये ये सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा थर्टीन सेंटीमीटर, ठीक है, इंटू इलेवन सेंटीमीटर, नंबर नंबर की मल्टीप्लाई कर लो, कितना आया वन फोर्टी थ्री आया। अब सेंटीमीटर मल्टीप्लाई बाई सेंटीमीटर क्या आ जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। अभी इससे पहले हमारे क्या था, मीटर इंटू मीटर था, तो मीटर स्क्वायर कर दिया हमने। अब सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर, या आप बोल सकते हो वर्ग सेंटीमीटर, ये भी आपका सही है। तो आप ऑप्शन चेक करेंगे इसमें, तो ऑप्शन नंबर क्या है आपका, ए वाला मैच कर रहा है, ठीक है। बताओ समझ में आ गया सभी के? कोई समस्या है तो नीचे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट कर सकते हो फटाफट से। जिसका भी कोई डाउट है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट डाल दो, नेक्स्ट क्लास में उसका सॉल्यूशन दोबारा से दे दिया जाएगा, समझा दिया जाएगा जिस जगह पर भी आपको दिक्कत हो रही है, ठीक है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सभी इंपॉर्टेंट है, और इसी तरह के क्वेश्चन आपके आएंगे। आप कहो कि बहुत आसान क्वेश्चन है, नहीं आएगा, थोड़ा घुमाकर आपसे पूछ लिया जाएगा। क्वेश्चन अब बनता ही बनता है इस चैप्टर से।
चलो अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 16। अब देखो ये भी क्वेश्चन क्या है आपसे, इसमें लंबाई चौड़ाई आपको दी हुई नहीं है। आयताकार खेत की लंबाई उसकी चौड़ाई की डेढ़ गुनी है। डेढ़ गुनी का मतलब क्या हो गया, वन एंड हाफ, ठीक है, एक और आधा क्या हो गया, डेढ़। तो यहां पर आयताकार खेत की लंबाई और चौड़ाई, सबसे पहले लंबाई चौड़ाई को लिख लो। और बताया है मैंने क्या, लंबाई उसकी चौड़ाई से डेढ़ गुनी है, तो आपको कहां से चलना है, जहां से क्वेश्चन बोल रहा है। लंबाई कहां जाना है, चौड़ाई तक जाना है। लंबाई चौड़ाई की क्या है, डेढ़ गुनी है, लंबाई चौड़ाई की डेढ़ गुनी है। तो हम यहां पर पहुंचे, यहां पर हमने स्टॉप किया, अपनी आवाज को, अपनी लाइन को हमने स्टॉप कहां पर किया, लंबाई चौड़ाई से डेढ़ गुनी है, तो चौड़ाई से है, तो यहां पर हम क्या मान लेंगे, लंबाई चौड़ाई के लिए एक्स मान लेंगे, और डेढ़ गुना है, एक्स चौड़ाई आई का कितना है, डेढ़ गुना, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक सही एक बटे दो, वन एंड हाफ, ठीक है। तो यहाँ से एक्स इंटू दो एकम दो और तीन बटे दो हो जाएगा, यहाँ से थ्री अपॉइंट टू एक्स। ये क्या निकल कर आ गई बेटा, आपकी लंबाई निकल कर आ गई, और ये क्या निकल कर आ गई, चौड़ाई निकल कर आ गई, ठीक है। अब देख लो क्वेश्चन में आगे दिया हुआ है, यदि खेत की चौड़ाई चौदह मीटर हो, सॉरी इसमें मैंने आगे लाइन पढ़ी नहीं, दोबारा से देख लो वही <laughs> यहाँ पर खेत की चौड़ाई दे रखी है ऑलरेडी, कोई दिक्कत नहीं है, ये सेकंड लाइन में नहीं पड़ी। देखो खेत की चौड़ाई कितनी दे रखी है, फोर्टीन दे रखी है। अब कहा गया है लंबाई क्या है, चौड़ाई का, जहां पर का दे रखा हो, की दे रखा हो, तो वहां पर क्या करना है भाई, आपको मल्टीप्लाई का साइन लगा देना है। चौड़ाई का डेढ़ गुना है, डेढ़ गुना का मतलब क्या हो गया, एक सही एक बटे दो, one one whole one by two, four into two one जा टू, और कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू हो जाएगा। यहाँ से काटोगे तो सेवन आ जाएगा, ट्वेंटी वन। तो ट्वेंटी वन बेटा क्या आ जाएगी, आपकी लेंथ आ जाएगी, और विड्थ कितनी आपको ऑलरेडी दे रखी है, कितनी, फोर्टीन। अब क्वेश्चन में आगे देख लो, तो खेत का क्षेत्रफल पूछा गया है आपसे, तो क्षेत्रफल का फार्मूला क्या है, खेत का क्षेत्रफल। तो खेत सबसे पहले देख लो किस तरह का है अभी खेत। खेत आप देखोगे तो यहाँ पर आपका खेत दे रखा है आयत के आकार का, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई होती है। तो लंबाई आप देखो कितना आई हमारी 21 और मल्टीप्लाई बाई 41, सॉरी 14, तो यहाँ पर 14 बन जा 14, 14 टू जा 28 और 28 और 29, तो क्या आया 294 आपका आ गया, ठीक है, 294 आ गया। अब यहाँ पर क्या है, लंबाई किसमें है, मीटर में दे रखी है देखो, और चौड़ाई किसमें दे रखी है, मीटर में दे रखी है। तो मीटर इंटू मीटर क्या हो जाएगा, मीटर स्क्वायर हो जाएगा, चाहे वर्ग मीटर बोल लो चाहे मीटर स्क्वायर बोल लो। आपका ऑप्शन चेक करेंगे बेटा तो डी वाला बिल्कुल सही है। बताओ कोई समस्या हो तो फटाफट से बता देंगे एक बार सभी बच्चे जोरदार तरीके से, कोई भी डाउट है, कोई भी समस्या है तो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आ जाओ।
क्वेश्चन नंबर आपका है 17। क्वेश्चन नंबर 17 देखो, एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई की छह बटे पाँच गुनी है, यदि आयत का परिमाप कितना दे रखा हो 132 मीटर है तो क्षेत्रफल बताओ। तो लंबाई और चौड़ाई फटाफट से लिख लो, लिख लिया हमने। अब देखो कहाँ से कहाँ जाना है, लंबाई इसकी चौड़ाई की, चौड़ाई की कितना है छह बटे पाँच है, तो चौड़ाई x मान लो और x का कितना है छह बटे पाँच गुना है, छः six six upon five times है। तो क्या हो जाएगा यहाँ से इस तरह से ये क्या निकल कर आ जाएगी बेटा, लंबाई निकल कर आ गई देखो, और ये क्या आ गई बेटा आपकी चौड़ाई निकल कर आ गई। अब पूछा कहा गया है आयत का परिमाप तो दे रखा है, तो यहाँ से आ जाओ, आयत का परिमाप बराबर two into L plus B, ठीक है। तो यहाँ पर परिमाप आपसे दे रखा है क्वेश्चन में 132, यहाँ से 2, और लेंथ क्या अभी हमने निकाला है six x upon five plus आपकी विड्थ कितनी दे रखी है, एक्स दे रखी है। तो यहाँ पर अगर आप इसके लिए सॉल्व करोगे तो 2, इसको आप देखो एलसीएम ले लो, इसका कोई भी फ्रैक्शन को आपको ऐड करना है तो नीचे वाले पार्ट का एलसीएम ले लेते हैं, ठीक है। तो एलसीएम मेथड से आपके लिए इसको ऐड करना है, और बाकी मैं डायरेक्ट कर देता हूँ यहाँ से इलेवन एक्स अपॉन क्या हो जाएगा फाइव, ठीक है, ठीक है, इलेवन एक्स अपॉन फाइव, तो यहाँ पर वन थर्टी टू, ठीक है। ये क्या है, मल्टीप्लाई है, इन दोनों के बीच में किसी का साइन नहीं होता है तो मल्टीप्लाई का होता है, तो मल्टीप्लाई वाला इधर जाएगा किसमें हो जाएगा भाग में, तो यहाँ से मैं डायरेक्ट कर देता हूँ टू सिक्स हो जाएगा और टू सिक्स हो जाएगा, तो यहाँ से इलेवन एक्स अपॉन क्या हो जाएगा फाइव बराबर सिक्सटी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। अब देख लो भाई, जब भी इस तरह का फॉर्मेट बनेगा मैंने आपको बताया है तो किस तरह सॉल्व करना है बेटा, उसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। तो यहाँ पर सिक्सटी सिक्स इधर आ जाना, इधर इस साइड, यहाँ पर देखोगे तो सिक्सटी सिक्स इंटू क्या हो जाएगा फिफ्टीन बराबर, सॉरी फाइव है, बराबर इलेवन एक्स, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, ये x की वैल्यू निकालनी है, अगर हमें x मिल जाए तो हमें क्या है लंबाई भी मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे पूछा क्या गया, क्षेत्रफल पूछा गया है, तो यहाँ पर देखो eleven sixty six into five upon ये किसमें है, गुणा में है, भाग में हो जाएगा जाके, तो 66 काटोगे 11 से तो 6 आएगा, तो x is equal to कितना आ जाएगा 6 आ जाएगा। अब x आप देख सकते हो हमने किसको माना था भाई, चौड़ाई के लिए माना था, तो चौड़ाई हमारे लिए मिल गई, कितना आ गया 6 निकल कर आ गया। अगर हमें चौड़ाई मिल गई तो भाई लंबाई मिल जाएगी, क्यों मिल जाएगी, लंबाई किस पर डिपेंड है, चौड़ाई पर डिपेंड है, तो हमें लंबाई अगर चौड़ाई मिल जाएगी तो हम क्षेत्रफल भी निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, फार्मूला लगा के, आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई इंटू चौड़ाई, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हमारा सिक्स क्या आ गया, चौड़ाई आ गई, तो यहाँ पर लंबाई अगर हम निकालेंगे तो लंबाई कितना आ जाएगी सिक्स इंटू एक्स क्या निकल कर आया, सिक्स निकल कर आया अपॉन फाइव, ठीक है। यहाँ से थर्टी सिक्स अपॉन फाइव आ जाएगा, ये क्या आ गई, लंबाई निकल कर आ गई।
ठीक, चलो तो देख लेते हैं अब। अब यहाँ पर आ जाओ इधर, तो आयत का आपसे क्षेत्रफल पूछा गया है। आयत का क्षेत्रफल लंबाई इंटू चौड़ाई, लंबाई कितनी है thirty six upon five into और चौड़ाई कितनी निकल कर आ गई सिक्स। ठीक है, लग रहा है मुझे कहीं मिस्टेक हो गई बेटा, चलो धीरे रीचेक कर लेते हैं। सिक्स अपॉन फाइव किस जगह मिस्टेक हो रही है बताओ, अभी कैलकुलेशन कहीं मिस्टेक तो नहीं हो रही है। आयताकार मैदान की बीमाएं एक सौ सॉरी चौड़ाई सिक्स अपॉन फाइव गुनी है। आयत का क्षेत्रफल वन थर्टी टू बिल्कुल सही है यहाँ से, x six x upon five बिल्कुल सही है यहाँ से, यहाँ पर सिक्स एक्स अपॉन फाइव लंबाई हमें लिख लिया प्लस चौड़ाई हो गई, यहाँ से ग्यारह एक्स अपॉन फाइव हो गया, ठीक है, वन थर्टी टू ठीक है। तो यहाँ से हम काटेंगे, टू से काटोगे तो टू सिक्स हो जाएगा, टू सिक्स हो जाएगा, बिल्कुल सही है यहाँ से। अब यहाँ से फाइव, देखो यहाँ पर बेटा ये हो गया, इस जगह पे हमने मल्टीप्लाई नहीं किया, देखो यहाँ मिस्टेक हो रही है, यहाँ पर देखो दोबारा से आ जाओ, देखो यहाँ पर सिक्स लिख दिया था हमने, तो यहाँ पर एक्स है बराबर सिक्स की मल्टीप्लाई करोगे फाइव से कितना आ जाएगा, थर्टी आ जाएगा। तो यहाँ पर जो चौड़ाई है वो कितनी निकल कर आ गई, यहाँ पर फाइव सॉरी थर्टी निकल कर आ गई, यहीं पर मिस्टेक हो रही थी, ठीक है, तीस आ गई। अब यहाँ पर हम लंबाई निकालना चाहें तो हमारी सिक्स एक्स अपॉन फाइव है, एक्स की वैल्यू हमने जो कि अभी निकाली है थर्टी, एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे हम तो यहाँ से थर्टी अपॉन फाइव, तो इसे काटोगे यहाँ से क्या आ जाएगा थर्टी सिक्स आ जाएगा। तो लंबाई क्या निकल कर आ जाएगी बेटा, थर्टी सिक्स आ जाएगी, ठीक है। अब इसकी लेंथ किसमें दे रखी है बेटा, लेंथ लेंथ दे रखी है आपकी मीटर, ठीक है, मीटर में है, तो लंबाई क्या है मीटर आ जाएगी, ये भी मीटर, ठीक है। अब यहाँ पे आसानी से आप निकाल सकते हो लंबाई चौड़ाई को पुट करके, तो लंबाई कितनी आ गई थर्टी सिक्स इंटू चौड़ाई कितनी है थर्टी, यहाँ पे जीरो तीन छः अठारह तीन तीन नौ और एक दस। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्या निकल कर आएगा, ये भी मीटर में ये भी मीटर में, तो क्या आ जाएगा वर्ग मीटर, ठीक है। बताओ जल्दी से बताओ, क्लियर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 47 का ये आंसर आ जाएगा 1080 वर्ग मीटर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपका होमवर्क में है, इसको आपको अपने आप करना है, नहीं आएगा कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको समझाऊंगा, बहुत आसान क्वेश्चन है, आपको बताया है किस तरह से करना है। जो आपका बड़ा वाला पार्ट है वो ऑलवेज ऊपर रहेगा और नीचे छोटा वाला पार्ट है वो नीचे रहेगा। इसमें पूछा गया है कि आयताकार मैदान काटे जा सकते हैं, ठीक है, किस शेप के, थर्टी बाई फोर्टी।
इस शेप के आपके कितने मैदान काटे जा सकते हैं, ये पूछा गया है। तो करना है सभी के लिए, नीचे सभी को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है इसका आंसर कितना आएगा। हर बच्चे को इसका आंसर देना है, कोई दिक्कत नहीं, गलत दो लेकिन देना जरूर है, प्रयास करना है करने का, ठीक है। तो चलिए बच्चों आज की क्लास में इतना ही करते हैं। I hope भाई पसंद आई होगी आप लोगों की क्लास, क्लास पसंद आई हो तो दिल से एक बार लाइक का बटन सभी बच्चे बता दबा देंगे जिन्होंने नहीं दबाया और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से भाई सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि शाम को सात बजे डेली आपकी क्लास स्टार्ट हो जाती है। तो चलिए बच्चों आज की क्लास में इतना ही करते हैं, बाय, कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट क्लास साथ में, तब तक के लिए bye bye and take care.